नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, भारतीय नौसेना ने अपनी खूंखार पनडुब्बी को लॉन्च कर दिया है और आपको बता दूं, ये जो submarine लॉन्च हुई है यह project 75 के तहत लॉन्च की गई है। और आपको नहीं पता तो बता दूं, project 75 के तहत जितनी भी submarine भारत बना रहा है वो सभी बेहद ही खतरनाक पनडुब्बियां हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय बर्बाद करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दरअसल दोस्तों, समुद्री सरहदों की रक्षा के लिए भारतीय नौसेना हमेशा तैनात रहती है ताकि दुश्मन देशों की चालों को बेकार किया जा सके। और इसी को रोकने के लिए 20 अप्रैल 2022 को मुंबई के मझगांव डॉक्स पर भारतीय नौसेना के लिए नई पनडुब्बी लॉन्च की जाएगी और इसकी लॉन्चिंग project 75 के तहत की जा रही है। और इस घातक पनडुब्बी का नाम है ins vagsheer. यह एक स्कॉर्पियन यान Kalvari class diesel electric submarine है। यह बेहद ही आधुनिक नेविगेशन ट्रैकिंग प्रणालियों से लैस है और इसके साथ ही इसमें कई तरह के हथियारों को भी शामिल किया गया है। और आपको बता दूं कि project 75 के तहत अभी तक पांच आधुनिक पनडुब्बी भारत की रक्षा में तैनात की गई हैं और अब इस प्रोजेक्ट की आखिरी पनडुब्बी ins vagsheer को लॉन्च किया जाएगा। दुश्मन के लिए कहर बनने वाली ये submarine का फिलहाल एक साल तक समुद्री परीक्षण होंगे, उसके बाद submarine को भारतीय नौसेना में कमीशन किया जाएगा। वहीं आपको बता दूं कि ins vagsheer कई प्रकार के मिशनों को अंजाम दे सकती है, जैसे कि सतह विरोधी युद्ध, पनडुब्बी रोधी युद्ध, खुफिया जानकारी एकत्र करना, समुद्री बारूदी सुरंग बिछाना और क्षेत्र की निगरानी करना। पनडुब्बी को ऑपरेशन के समय हर परिस्थिति में संचालन करने के लिए डिजाइन किया गया है। इस submarine को mazagon dock ship builders ने बनाया है और यह पूरी तरह से मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत के तहत बनाई गई है। और यह कलवरी क्लास पनडुब्बी है। इस क्लास की पनडुब्बियों की लंबाई लगभग 221 फीट, बीम 20 फीट और ऊंचाई 40 फीट होती है। इस submarine में 4 A M T U बारह bolt 396 S C eighty four diesel engine लगे होते हैं और इसके अलावा 360 बैटरी सेल्स होती हैं। पानी की सतह पर इनकी गति 20 किलोमीटर प्रति घंटा होती है, जबकि पानी के अंदर ये 37 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलती है। वहीं इसकी रेंज इनकी गति के मुताबिक तय होती है। अगर यह सतह पर 15 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल रही हैं तो यह 12000 किलोमीटर तक चल सकती हैं पानी के अंदर। वहीं यह submarine 1020 किलोमीटर की रेंज तक जा सकती है, लेकिन गति 7.4 किलोमीटर प्रति घंटा होनी चाहिए। यह submarine 50 दिनों तक पानी के अंदर रह सकती है और अधिकतम 350 फीट की गहराई तक जा सकती है। इसमें 8 सैन्य अधिकारी और 35 सेलर तैनात किए जा सकते हैं। इनके अंदर anti torpedo counter measure system लगा है। इसके अलावा पाँच मिलीमीटर के छह टारपीडो ट्यूब्स होते हैं, जिनसे 18 एस टारपीडोज या S M point three nine Exocet antiship missile launch की जा सकती हैं। इसके अलावा यह पानी के अंदर 30 समुद्री बारूदी सुरंग बिछा सकती है। वहीं भारतीय नौसेना के पास आईएनएस वागसीर के शामिल होने के बाद कलवरी क्लास की छह अटैक submarine हो जाएंगी और इस क्लास में INS Kalvari, INS Khanderi, INS Karanj और आईएनएस बेला और आईएनएस vagir लॉन्च की जा चुकी हैं। अब आप लोगों का क्या कहना है project 75 के तहत आईएनएस वागसीर के लॉन्च करने पर? कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को दबाना ना भूलें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।